Alright, what's going on my lovely students people out there? Welcome to Padhle Tenthies और ये है हमारे विक्ट्री बैच का एक और लेक्चर जो कि हमारे सोशल साइंस में हिस्ट्री के अंदर पहला लेक्चर nationalism in India. पूरे यूट्यूब पे मैं सबसे ज्यादा क्रिस्प तरीके से तुम्हें बताऊंगा, ताकि हो सकता है अगर तुम्हारी कल भी प्री बोर्ड हो या फिर तुम्हारी बोर्ड एग्जाम्स भी हो तो तुम्हें बस अगर इतना चाहिए कि भैया हमको पूरा एक जिस्ट मिल जाए चैप्टर का, तो वो चीज तुम्हें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर तुम्हें डिटेल में लेक्चर पढ़ना है, डिटेल में इसके सारी क्वेश्चंस वगैरह चाहिए और सब कुछ चाहिए, तो तुम Tabahi Tenthies के अंदर एनरोल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ दूंगा। Tabahi Tenthies मतलब बहुत, अगर तुम चाहो तो it's a paid course, 899 का है। उसके अंदर भाई तुम्हारा पूरा कंटेंट और सब कुछ मिल जाएगा, मतलब उससे ज्यादा तुम्हें एक किताब की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, तो that's more than sufficient. वहां पर तुम्हें सारे क्वेश्चंस वगैरह सब पे प्रैक्टिस होगी, डिटेल में पढ़ाया जाएगा। अभी हम एक जिस्ट ले लेते पूरे चैप्टर का, ताकि अगर तुम्हें समझना है कि भैया nationalism in India क्या है, तुम्हें पूरी एक आइडिया लग जाए, तो वो तुम्हें यहां से लग जाएगा। मैं बहुत अच्छे तरीके से जहां जहां भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते होंगे वो सारी चीजें बताऊंगा और बिना टाइम वेस्ट के डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। मैं खुद ही 2x में बात करता हूं तो तुम्हें 2x में जंप करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बट लेक्चर स्टार्ट करने अगर तुमने चैनल को सब्सक्राइब तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर लो। 4 लाख सब्सक्राइबर्स मुझे अभी चाहिए, ठीक है, पूछ नहीं रहा हूं, बता रहा हूं, ठीक है। और साथ में अगर इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया तो एट the rate कौन जाके मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। Let's begin nationalism in India. पहले बता देता हूं कि चैप्टर पढ़ना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इसमें हमारा इतिहास लिखा हुआ है, ठीक है। इतिहास मतलब इतिहास का मुश्किल से 1% ही लिखा है, वैसे तो बहुत ज्यादा इतिहास हमारी हिस्ट्री के बुक्स में हमें बताया नहीं गया, पर फिर भी जितना लिखा उतना इंपॉर्टेंट और हमारे लिए जानना इंपॉर्टेंट है। हम इसके अंदर बेसिकली दो मेजर मूवमेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, एक है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, एक है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ठीक है। मैं तुम्हें बिल्कुल वैसे बता रहा हूं ताकि अगर तुम्हारा पेपर थोड़ी देर बाद भी हो या कल परसों जब भी हो तो तुम्हें बस आइडिया तो लगे कि एटलीस्ट पूरा चैप्टर क्या कहना चाह रहा है और बहुत अच्छे से समझ में भी आ जाए, है ना, पूरे दिल से दिल की कहानी तुम्हारी जो है कंप्लीट हो जाए। क्योंकि अगर तुम लोग चैनल पर नए हो तो तुम्हें पता नहीं कि यहाँ पर बिल्कुल टीचर वाले नहीं होती कि बिल्कुल ऐसा आ गए और टीचर जैसे और बिल्कुल आ, कर करके ऐसे स्लाइड्स देख देख के पढ़ा रहे हैं। नहीं, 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 नहीं भाई, बिल्कुल चिल होता है, बिल्कुल ऐश होता है, बिल्कुल मस्ती मजाक होता है, बिल्कुल गॉसिप की तरह, एक कहानी की तरह मैं तुम्हें चीज बताने वाला हूं, ठीक है। चलो तो हम इन दो, दो मोमेंट देखेंगे, नॉन कोऑपरेशन और सिविल डिसोबीडियंस। हम देखेंगे कि कैसे स्टार्ट हुई, क्यों स्टार्ट हुई, ये स्टार्ट होने के बाद कौन कौन सी जगह पे क्या क्या इफेक्ट्स और क्या क्या चीजें हुई। फिर हम देखेंगे कि इंडिया को एकजुट होना क्यों इंपॉर्टेंट था और कैसे हम जो बोलते हैं ना यूनिटी इन डाइवर्सिटी, एकता में शक्ति है, तो एकता में शक्ति वो तो पता है, पर एकता कैसे हुई, वो कैसे हुई, वो हमको देखना है, ठीक है। चलो सबसे पहला कि नेशनलिज्म की फीलिंग इंडियंस के अंदर आई कहां से, है ना भाई। हमको क्यों लगा, पहले तो हम लोग अलग सेपरेटेड थे ना कि भाई तू तेरा जान मैं मेरा जानू, तो ऐसा कब हुआ जब हमको रियलाइज हुआ कि भाई हमको एक साथ एकजुट होकर काम करना चाहिए। देखो क्या हुआ कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, सबको पता है। अब मान लो कि तुमको, जैसे मान लो तुम और तुम्हारे क्ला, क्लास के अंदर तुम्हारा एक ऐसा लड़का है जिससे तुम्हारी ज्यादा बातचीत नहीं है ना, वो तुम्हारा दोस्त भी नहीं है, थोड़ा दुश्मन भी नहीं है, पर ऐसा तुम्हारे उससे उखड़े उखड़े से टर्म्स रहते हैं। पर मान लो कि तुम्हारी क्लास वाले इस साल न्यू ईयर पे छुट्टी हर साल देते हो और इस साल न्यू ईयर की छुट्टी नहीं दे रहे, तो तुम लोगों को गुस्सा आ जाएगा, है ना। तो उस केस में क्या होगा कि तुम उस लड़के के साथ में भी साथ में यूनिटी में आ जाओगे ना कि यार चलो ठीक है, वो सब अपने डिफरेंसेस अलग साइड में रखते हैं, अभी हमको एकजुट होकर लड़ना पड़ेगा ताकि हमें न्यू ईयर की छुट्टी मिले, ठीक है। तो उस छुट्टी के लिए तुम साथ में आ गए, यानी कि अगर कोई और तुम्हारे ऊपर ऑप्रेस कर रहा है तुम्हें, तो तुम्हें क्या लगेगा कि नहीं हम सब एकजुट और हम सब सफर नहीं करेंगे। तो जब भी तुम्हारे साथ में कुछ बीतती है और अगर वो तुम्हारे आसपास के लोगों के साथ में भी सेम ही चीज बीत रही है, उनके ऊपर भी वही चीज बीत रही है, तो तुम ऑटोमेटिकली एक यूनाइट हो जाते हो, ठीक है।
तो पहला तो ये कि the sense of feeling oppressed, ठीक है, मतलब कि सारे ही इंडियंस, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, उसको ऐसे लग रहा था कि भाई मैं ऑपरेस्ड हूं, है ना, ये अंग्रेजों ने मुझे पकड़ के रखा है, ये अंग्रेजों ने मुझे बांध के रखा है। तो ये एक सेंस था जिसके कारण साथ में एक एकता पैदा हुई कि हाँ भाई हम सब एक है और हमें एक दुश्मन के खिलाफ लड़ना है, ठीक है। पर सारे ही लोगों को अलग अलग तरीके से फील हुआ। भाई मान लो कि वो जो दोस्त है उसको न्यू ईयर की छुट्टी किसी और चीज के लिए चाहिए, उसको शादी में जाना हो, मुझे न्यू ईयर की छुट्टी इसलिए चाहिए क्योंकि मुझे मेरा बर्थडे में जाना हो या किसी और का बर्थडे हो। तो सबके रीजन अलग अलग हो सकते हैं, पर अल्टीमेट गोल सबका क्या है? आजादी, है ना। अल्टीमेट गोल सबका क्या है? न्यू ईयर की छुट्टी। वो छुट्टी क्यों चाहिए वो रीजन अलग अलग हो सकता है, पर अल्टीमेटली यहां पर भी हमारा गोल क्या है? आजादी, ठीक है। तो हमारे रीजन अलग हो सकते हैं कि मुझे किसी और कारण से आजादी चाहिए, तुम्हें किसी और कारण से आजादी चाहिए, पर हमारा गोल क्या है? आजादी, ठीक है। सबके एक्सपीरियंसेस अलग अलग है, सबके फ्रीडम के नोशन अलग अलग है, ठीक है। अब महात्मा गांधी के अंदर जो कांग्रेस थी, मतलब कांग्रेस अंडर महात्मा गांधी, उन्होंने बहुत कोशिश की कि हम एकता के, मतलब सबको एक करके काम कर पाए, पर यह चीज बिना कॉन्फ्लिक्ट के नहीं हुई, ठीक है भाई। इसमें भी बहुत कॉन्फ्लिक्ट हुए, इतना आसान नहीं होता कि जैसे तुम और तुम्हारे दोस्त में क्लास की बात कर रहा हूं ना, या हम वहां पर देश की बात कर रहा हूं, मतलब करोड़ों लोगों की बात कर रहा हूं, तो करोड़ों लोगों को एक साथ ला पाना is a very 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 difficult task. वो कैसे हुआ वो हम देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले अभी जो फीलिंग ऑफ ऑपरेशन है, मतलब ये जो फील, ये जो दबने वाली फील है कि हम सब दबे हुए हैं अंग्रेजों के कारण, वो कहां से आई? वो सबसे पहले आई वर्ल्ड वॉर वन के बाद से, है ना। उसके पहले भी आ रही थी, पर वर्ल्ड वॉर वन एक मेजर रोल प्ले कर रहा था। क्या हुआ था वर्ल्ड वॉर वन में? देखो मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें सोशल साइंस मेरे पढ़ाने का एक तरीका बताता हूं, मैं तुम्हें दिल से दिल तक पहुंचने वाली बातें बताऊंगा, एक एक स्लाइड रीड करके नहीं बताऊंगा, क्योंकि वो तुम वैसे भी रीड कर सकते हो, मैं भी वही रीड करूं, तुम भी वही रीड करो, तो ना तो तुम्हें समझ में आएगा, उल्टा तुम्हारा टाइम वेस्ट और होगा। तो ये तो देखो, जब भी मैं स्लाइड चेंज करूं तो उसके पहले स्लाइड चेंज करने से पहले अगर तुम एक ये काम करते हो कि जैसे मैं चेंज करूं उसके पहले पॉज करके स्लाइड रीड कर लेते हो और आंख बंद करके वापस रिकॉल करते हो वहां पे क्या क्या था, तो तुम्हारी एफिशिएंसी गारंटीड तीन से चार गुना बढ़ जाएगी और तुम्हें ये चैप्टर भूलने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। पर अगर तुम अभी ये दस पंद्रह सेकंड नहीं देते हो हर स्लाइड के बाद में, तो तुम्हें बाद में बड़ी तकलीफ आएगी, तो पहले डिस्क्लेमर देता हूं, ठीक है। चलो अब तुम्हें क्या करना, जैसे मैं स्लाइड चेंज करूं तुम्हें स्लाइड पॉज करके रीड करना, जो जो मैंने बोला उस सबको रिलेट करते जाना, ठीक है। देखो क्या हुआ कि वर्ल्ड वॉर वन के अंदर इंडिया ने तो डायरेक्टली पार्ट नहीं लिया, पर किसने पार्ट लिया था? ब्रिटिश ने पार्ट लिया था। अब चूंकि ब्रिटिश जो था वो इंडिया को रूल कर रहा था, तो इसलिए ब्रिटिशर्स ने क्या किया, जब भी उनको आर्मी की जरूरत पड़ी तो हमारे आदमी उठा के ले गए, है ना। पता चला मैं अच्छे से अपने घर में बर्तन धो रहा हूं, बाहर आए अंग्रेज आए, अंग्रेज तीन चार आए, वो मेरे को उठा के ले गए, मम्मी मम्मी और पापा मेरा मुंह देख रहे हैं इसको कहां लेके जा रहे हो, तो वो कहां लेके जा रहे हैं मुझे मुझे लड़ने के लिए लेके जा रहे हैं। क्यों? वर्ल्ड वॉर में, ताकि ब्रिटेन जीते। मेरा क्या फायदा? कुछ फायदा नहीं। इंडियंस का क्या फायदा? कुछ फायदा नहीं। फायदा किसका? ब्रिटिश का। पर नुकसान किसका हो रहा है? हमारा। तो सबसे पहली चीज तो ये होगी, ठीक है। दूसरा, आ, उन्होंने वियतनाम और इंडिया जैसी बहुत सारी अलग अलग कंट्रीज को उन्होंने कॉलोनाइज कर रखा था, ठीक है। अब सबसे पहले बात तो पैसों की बहुत जरूरत पड़ती थी, है ना भाई। कभी भी वॉर होता तो पैसों की जरूरत तो पड़ती है। अब पैसे कहां से लाए? तो ब्रिटिश ने सोचा एक काम करो, पैसे कहां से लाए, ये जो इंडियंस है ना, ये जो मूर्ख हैं, इनका टैक्सेस बढ़ा दो, ठीक है। तो पहले मुझसे सौ रुपए टैक्स ले रहे थे, अब मुझसे दो सौ रुपए टैक्स लेने लग गए। अब मैं तो वही गरीब आदमी, मुझे तो काम करना पड़ेगा ताकि मैं उनका और ज्यादा टैक्स भर पाऊं। मैं टैक्स क्यों भर रहा हूं? कैसे मेरा कुछ भला हो रहा नहीं, कैसे मेरे लिए कुछ सुविधा हो रही नहीं, टैक्स मैं इसलिए भर रहा हूं ताकि ब्रिटिश वर्ल्ड वॉर में किसी तीसरी ही भलती कंट्री के साथ में जीत पाए। तो मतलब ये समस्या चल रही है और इसके कारण मैं टैक्स भर रहा हूं, तो ये कितनी समस्या वाली बात है, ठीक है। इंडिया के जो मेन थे वो सोल्जर में भर्ती कराए गए जबरदस्ती, ठीक है। कितनी सारी जगहों पर फूड की शॉर्टेज थी, क्योंकि वहां पर इस टाइम पे इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक चल रहा था, जैसे कोविड एपिडेमिक था ना, जैसे कोविड पेंडेमिक चल रहा था, वैसे उस समय पे इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक चल रहा था, तो इसके कारण फूड की शॉर्टेज थी। अब क्या हुआ, अब यह हुआ कि इससे लोगों के अंदर और आग बढ़ गई कि भाई हम पहले इतने प्रताड़ित हैं, उसके ऊपर से तुम हमारे आदमी लोगों को भी उठा के ले जाओ, उसके ऊपर से तुम हमारे ऊपर सारे अत्याचार भी कर दो, उसके ऊपर से तुम हमसे टैक्सेस भी बढ़ा लो, और उसके ऊपर से हमारे फूड शॉर्टेज हो गई, उसमें हमारी हेल्प भी मत करो। तो लोग वैसे ही गुस्से में थे, दिमाग दिमाग, ठीक है। अब क्या हुआ 1915 में गांधी जी, अरे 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 ये क्या हुआ 1915 में, 1915 में क्या हुआ, गांधी जी जो थे वो आए इंडिया साउथ अफ्रीका से, है ना, साउथ अफ्रीका गए थे वो इंडिया आए, तो तब लोगों को लगा कि यार गांधी जी ने साउथ अफ्रीका के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवमेंट लड़ा हुआ है, ठीक है, उन्होंने सत्याग्रह के थ्रू रेसिज्म को थोड़ा सा वहां पर अवॉइड करने, हटाने की कोशिश की थी। तो लोगों को लगा कि भाई जब गांधी जी इंडिया में आए तो ये हमारे लिए मसीहा बन सकते हैं, मतलब ये जो चीज इन्होंने साउथ अफ्रीका में की है वो हमारे लिए भी कर सकते हैं। तो 1915 से 1960 में गांधी जी के जो पॉलिटिकल गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, उन्होंने गांधी जी को एडवाइस किया कि आप ना एक काम करो, आप इंडिया की अलग अलग जगह खुद जाओ ताकि आपको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हो एक्चुअली हो क्या रहा है कौन कौन सी जगह में। मैंने कैसे बताया कि सब लोगों की डिमांड अलग अलग थी, भाई मेरे लिए क्रिसमस, मेरे लिए न्यू ईयर की छुट्टी क्यों चाहिए मुझे, ताकि मैं शादी में जा पाऊं, किसी और को बर्थडे में जाना, किसी और को न्यू ईयर पार्टी में जाना, तो सबका अलग अलग रीजन है, ठीक है। तो सिमिलरली गांधी जी को उन्होंने ये एडवाइस किया कि आप जाओ अलग अलग जगह, अलग अलग लोगों से बात करो ताकि आपको समझ में आए कि एक्चुअली लोगों की प्रॉब्लम्स क्या है। तो गांधी जी ने फिर अलग अलग जगह जाना चालू किया। अब आइडिया ऑफ सत्याग्रह, सत्याग्रह मतलब क्या होता है, सत्य प्लस आग्रह, ठीक है, मतलब सत्य मतलब ट्रूथ, आग्रह मतलब होल्ड ऑन टू ट्रूथ, यानी कि हम सत्य के साथ हमेशा खड़े रहेंगे, तो वो होता है सत्याग्रह। गांधी जी ने सत्याग्रह को एक छोटे लेवल पर साउथ अफ्रीका में ऑलरेडी कर रखा था, जहां पर अब सत्याग्रह होता क्या है, satyagraha is mass agitation. Mass agitation मतलब कि हम नॉन वायलेंस के थ्रू बिना हथियार उठाए साथ में गुस्सा प्रकट करेंगे, साथ में एजिटेशन प्रकट करेंगे, यानी कि हम एकजुट होकर सरकार के ऊपर फोर्स करेंगे कि आप ये चीज बदलो, ये चीज चेंज करो, पर उसके लिए हम हथियार नहीं उठाएंगे। तो गांधी जी ने सेम सत्याग्रह साउथ अफ्रीका में पहले कहते हैं रेसिज्म के अगेंस्ट, रेसिज्म मतलब वही जो ब्लैक्स एंड व्हाइट्स वाला होता है, अब वो सेम चीज को इंडिया में फॉलो करना चाह रहे थे। अब उनको पता था कि भाई देखो कोई भी चीज है तो देखो मैं कितनी बढ़िया कहानी की तरह बता रहा हूं तुमको बड़ी स्पीड से, तो बस ये कहानी सुनते जाना मेरी बात, ठीक है। मैं बहुत ध्यान से बहुत अच्छी तरीके से तुम्हें कहानी बताऊंगा, तो मैं बिल्कुल दिल से दिल में समझाएगा, बिल्कुल गॉसिप की तरह बताऊंगा कि बिल्कुल दोस्त बताते कंधे में हाथ डाल के कि भाई तुझे पता है ऐसा होता वैसा होता वैसा होता, तो वैसे ही बता रहा हूं तुमको कि ऐसा होता वैसा होता वैसा होता, ठीक है। अब गांधी जी को ये चीज पता थी कि भाई हम एक बार में तो ऐसा कर नहीं सकते हैं, तो हमको स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा। तो गांधी जी ने सोचा कि हमको अगर स्टेप बाय स्टेप चलना है तो पहले हम छोटी छोटी जगह से स्टार्ट करते हैं, मतलब सत्याग्रह को नेशन वाइड पूरे देश में लॉन्च करने के पहले हम पहले दो तीन जगह तो करके देख ले कि भाई काम भी कर रहा है कि नहीं कर रहा है, पता चला हमने पूरे देश में कर लिया और काम ही नहीं करा, है ना। तो इसके लिए गांधी जी ने ये तीन बहुत फेमस, अगेन बता दूं मैं साथ साथ बताते चल रहा हूं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से very very important, date wise है ना, और डेट वाइज और नाम वाइज, ये तीन पॉइंट तुम्हें पूरे बिल्कुल कंठस्थ होने चाहिए, एक दो तीन। नाइनटीन सेवनटीन में गांधी जी गए चंपारण में, चंपारण इज इन बिहार, वहां पर जो प्लांटेशन वर्कर्स थे उनको जबरदस्ती इंडिगो उगाने के लिए फोर्स करी थी ब्रिटिश गवर्नमेंट। क्यों? क्योंकि भाई उस टाइम पे इंडिगो के प्राइसेस बहुत हाई चल रहे थे, है ना, इंडिगो बढ़िया चल रहा था मार्केट में, तो ब्रिटिशर्स ने सोचा एक काम करो इंडिगो उगा रहे तो इनसे दिन भर इंडिगो उगाओ। तो पहली बात तो इंडिगो उगा लेते थे, फिर कम दामों पर उनसे खरीद भी लेते थे, और वो कुछ और क्रॉप उगा भी नहीं सकते, तो जबरदस्ती उनको दिन रात बस इंडिगो उगाना, जिससे ना तो उनका पेट भरा ना कुछ हो रहा है, है ना। तो इंडिगो मतलब वो नील यार, वो वो वायलेट कलर का नहीं होता वो पौधा, वो तो उसके प्राइस बहुत हाई चल रहे थे, तो ब्रिटिश ने यहां से उगाना चालू कर दिया, तो इसलिए वहां के जो लोग थे फ्रस्ट्रेटेड थे। तो गांधी जी नाइनटीन सेवनटीन में चंपारण गए और वहां पर उन्होंने सत्याग्रह चालू किया। सत्याग्रह मतलब कि हम नहीं उगाएंगे इंडिगो, जाओ जो करना वो कर लो, पर हम वायलेंस भी नहीं करेंगे, है ना। सेम चीज नाइनटीन एटीन में आए वो खेड़ा इन गुजरात, यहाँ पर किसके खिलाफ लड़ाई हुई? देखो हर जगह लड़ाई अलग अलग चीजों के खिलाफ हुई, जैसे यहाँ पर इंडिगो वर्कर्स के लिए साथ में लड़ाई हुई थी। फिर 1980 में खेड़ा इन गुजरात क्यों हुई थी? Demand in relaxation of revenue due to crop failure. 1980 में क्या होता, खेड़ा के अंदर क्रॉप फेलियर हुआ था, पर गवर्नमेंट जो है वो तो रेवेन्यू मांगे जा रही थी, मांगे जा रही थी, मांगे जा रही थी। तो गांधी जी उनके साथ में जाए, उनके साथ में गए, उनके साथ में बैठ के उन्होंने मास एजिटेशन किया, सत्याग्रह फॉलो किया और उन्होंने टैक्सेस देने से मना किया, तो वो चीज वहां पर भी सक्सेसफुल हुई। फिर वापस अहमदाबाद के अंदर गांधी जी ने सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च किया, किसके लिए? ताकि कॉटन मिल वर्कर जो है उनकी वेजेस बढ़ पाए, वो बहुत ही कम वेजेस पे, बहुत ही कम सैलरी पे काम करते, तो उनकी वेजेस बढ़ाने के लिए उन्होंने ये चीज की। अब आते भाई एक और चीज के ऊपर जो कि है रॉलेट एक्ट, जो कि इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट या जो सत्याग्रह मूवमेंट है इसमें एक फ्यूल की तरह ऐड किया। रॉलेट एक्ट क्या होता था? देखो अब क्या हुआ, गांधी गांधी जी ने तीन चार सत्याग्रह कर लिए छोटे छोटे लेवल पे। अब गांधी जी ने सोचा कि हम इसको बड़े लेवल पे करते हैं, पर भाई अगर कुछ एक्शन होगा तो उसका रिएक्शन तो होगा ही, है ना। Every action is an equal and opposite reaction. तो अगर आप कुछ करोगे तो ब्रिटिशर्स चुप तो बैठेंगे नहीं। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, ब्रिटिशर्स ने एक नई चीज पास कर दी जो कि था रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट क्या है, ठीक है, द इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल, यानी कि वहां की जो काउंसिल थी उन्होंने पास कर दिया रॉलेट एक्ट। इसका मतलब क्या हुआ कि ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है उसके पास में अनशंड पावर आ गई उसके हाथ में, मतलब वो कभी भी किसी भी पॉलिटिकल आदमी को या कोई भी पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव को उठा के जेल में पटक सकती है। मतलब वो चाहे तो कोई भी रास्ते पे चल रहा है, हाँ तुम यार इसके बाल अच्छे नहीं लग रहे हैं, इसको क्या किया जाए, चलो इसको जेल में पटक देते, वैसे भी रॉलेट एक्ट लागू हो गया, हा, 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 तो उसको रॉलेट एक्ट में अंदर कर दिया, है ना। अब इसकी बात क्या है कि without any trial, without any trial, यानी कि उनको कोर्ट के सामने पेशी भी नहीं होगी, उनको जिसको जो पुलिस को जो पसंद नहीं आया ना, अरे यार ये बहुत ना उधम मचा रहा है, एक काम करो क्या किया जाए इसका, मिस्टर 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 गोंजाल्विस इसका क्या किया जाए, या या मिस्टर जॉनथन इसका क्या किया जाए, तो मिस्टर हेनरिक से काम करते इसको अरेस्ट कर लेते, वैसे भी रॉलेट एक्ट पास हो गया, तो ऐसे कर करके सबको अरेस्ट कर लिया, ठीक है। अब गांधी जी का हुआ दिमाग खराब, गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने एक हड़ताल लॉन्च कर दी 6 अप्रैल को, ठीक है। अलग अलग जगह रैलीज ऑर्गेनाइज हुई, सब कुछ ऑर्गेनाइज हुआ। तो इसके कारण क्या हुआ कि जो इंपीरियल गवर्नमेंट थे उसने ऑलरेडी रॉलेट एक्ट तो पास कर दिया, तो उसने काफी सारे लोगों को अरेस्ट करके जेल में पटक दिया, ठीक है, और गांधी जी को दिल्ली आने से बैन कर दिया। अब इसी अब इसी के साथ में मार्शल लॉ बहुत सारी जगह इंपोज हो गया, मतलब मार्शल लॉ मतलब यही इसी का रॉलेट एक्ट के अंदर एक पार्ट है। अब आते भाई जलियांवाला बाग मैसेकर के ऊपर, यानी कि जलियांवाला बाग हत्याकांड, जो कि इस देश का सबसे ज्यादा ब्लैक स्पॉट है। इस दिन क्या हुआ था देखो मैं तुमको बताता हूं। 10 अप्रैल की बात है, अब कहानी के साथ साथ चलना है। 10 अप्रैल को अमृतसर की पुलिस ने क्या किया, एक पीसफुल प्रोसेशन जो चल रहा था उस पर फायरिंग कर दी। प्रोसेशन मतलब कि वही जैसे बारात में कैसे कुछ इकट्ठे लोग साथ में चल रहे होते हैं, तो सिमिलरली यहां पर भी पीसफुली लोग आगे बढ़ रहे थे, पर पुलिस ने चूंकि मार्शल लॉ इंपोज हो चुका था तो इसलिए उन्होंने उनके ऊपर फायरिंग चालू कर दी, है ना। अब लोगों के अंदर गुस्सा आया, है ना। अब लोगों के अंदर गुस्सा आया तो लोगों ने और उल्टा रिएक्शन दिया, तो लोगों ने बिल्डिंग्स उनके जो पुलिस स्टेशन है वो तोड़ना चालू कर दिए, है ना, पुलिस वालों को मारना पीटना चालू कर दिया, जितने भी अंग्रेज थे उनके साथ में लड़ाई करना चालू कर दी। अब जैसे ही अब देखो मार्शल लॉ इंपोज हो चुका था तो जनरल डायर ने कमांड ले लिया। जनरल डायर कौन था, वहां का आर्मी आर्मी वाला, ठीक है। तो आर्मी का जो जनरल डायर था उसने कमांड ले लिया, मतलब कि अब उसका रूल चलेगा वहां पर उतनी देर, तो वो जिसको चाहे उसको पकड़ के मार सकता है।
अब ये 10 अप्रैल की बात हुई है ना, तो 10 अप्रैल में मार्शल लॉ इंपोज हो गया और जनरल डायर ने कमांड ले लिया कि अब जनरल डायर जो है वो थोड़े दिन के लिए राज करेगा, उसके हिसाब से सब चलेगा। अब 13 अप्रैल 1919 को क्या हुआ कि अमृतसर में बैसाखी था, है ना, बैसाखी का अवसर चल रहा था, तो अमृतसर के अंदर जो गार्डन है जलियांवाला बाग, इसके अंदर सारे लोग इकट्ठे हुए थे बैसाखी मनाने के लिए। उनको कोई कुछ नहीं पता था कि मार्शल लॉ क्या है, कौन जनरल डायर, कौन ये कौन वो। वो तो बस अपने रिश्तेदारों से मिलने आए थे, मेले के अंदर थोड़ा एंजॉय करने आए थे, थोड़ी बातचीत करने आए थे, अपने परिवार वालों के साथ आए थे। कुछ छोटे बच्चे आए होंगे अपने माँ बाप को घर पे छोड़ के, कुछ जवान लोग आएंगे अपने बूढ़े माँ बाप को घर पे छोड़ के, है ना, कुछ बूढ़े माँ बाप आए होंगे अपने, मतलब ऐसे करके बहुत सारे लोग वहां पर इन्वॉल्व हुए थे, बहुत सारे लोग आए थे और बस एक एक गैदरिंग में थे, है ना, बिल्कुल पीसफुल, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हो रहा था। इनफैक्ट वो तो कुछ पॉलिटिकल बात भी नहीं कर रहे थे, वो तो बैसाखी मना रहे थे। पर चूंकि मार्शल लॉ इंपोज हो चुका था, इसका मतलब जनरल डायर ने पहले ही बोल दिया था कि कोई भी अगर लोग इकट्ठे होंगे तो मैं सबको मार दूंगा। तो अब क्या होता है कि जनरल डायर अपनी पूरी सेना के साथ में, अपने ट्रूप्स के साथ में आता है जलियांवाला बाग के अंदर, जितने भी एग्जिट पॉइंट सब क्लोज करता है और अंदर जितने भी लोग हैं उनके ऊपर ओपन फायरिंग चालू कर देता है। जितने भी लोग थे वहां पे बहुत बुरी तरीके से बहुत सारे लोग वहां पर मरे, आ, कुछ गोलियों के कारण मरे, कुछ भगदड़ में मर गए, मतलब कि धक्का मुक्की हो रही है, इतने सारे लोग भाग रहे हैं यहाँ वहां, तो कोई ना कोई गिर गया और जैसे ही एक गिरा तो एक के ऊपर कई सारे लोगों ने पैर रख दिया तो वहीं दम घुट के मर गया। एक कुआं था वहां पे जो आज की डेट में भी तुम्हें देखने को मिलेगा, इनफैक्ट जो गोलियों के निशान वो तुम्हें अभी भी देखने को मिलेंगे, है ना। ये जो कुआं था इसके अंदर इतने सारे लोग घुस गए तो बिल्कुल कुएं के अंदर लाशों के ढेर लग गए, बहुत ही गंदा सिनेरियो हुआ था, ठीक है। और जब जनरल डायर से पूछा गया कि भैया आपने ऐसा क्यों किया, तो पता है वो क्या बोलता है, वो बोलता है ताकि इंडियंस के अंदर ना थोड़े टेरर की भावना रहे, ठीक है, अगली बार इनकी फटे कुछ भी करने से पहले। भाई तुझे इतने चांटे मारता ना, अगर तो अभी जिंदा होता तो मैं तो हर वीडियो में ये बोलता हूँ कि उसको लिटा लिटा के मारता अगर अभी वो जिंदा होता तो। खैर अब आते हैं अगली चीज के ऊपर जो कि है खिलाफत इशू। अब खिलाफत इशू भी, ये सारी चीजें पैरेलल चल रही हैं, मतलब देखो तुम सोचो कि इतनी बड़ी कंट्री, इतनी बड़ी दुनिया, तो ऐसा तो होगा नहीं कि पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक जलियांवाला बाग मैसेकर ही चल रहा है, बहुत सारी जगह बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही होंगी। तो ऐसी एक इशू है जिसको हम बोलते हैं खिलाफत इशू। खिलाफत इशू क्या है कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर वन एंड हुआ तो जो ऑटोमन टर्की है, जो रिलीजियस हेड है वहां के, उनकी सारी पावर छीन ली जाएंगी, ऐसी एक हार्श पीस ट्रीटी साइन हुई। मतलब कि एक ऐसी, एक ऐसा एग्रीमेंट बना जिससे कि वो जो ऑटोमन एम्परर हैं, जो कि रिलीजियस हेड हैं बहुत सारे लोगों के, उनकी सारी पावर छीन ली जाएंगी। तो लोग जो थे पूरी दुनिया भर के वो बावले थे कि भैया आप हमारे रिलीजियस हेड के, हमारे जो स्पिरिचुअल हेड है, इनकी पावर्स कैसे छीन सकते हो। तो इसलिए वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ वैसे ही बहुत गुस्सा थे कि आपने, आपकी हिम्मत कैसे हुई इनकी पावर छीनने की, है ना। तो अब गांधी जी को रियलाइज हुआ कि यार इससे हम दो मेजर रिलीजन्स को साथ में ला सकते हैं, है ना। हम क्या करते हैं, हम खिलाफत को भी अपने साथ में जोड़ देते हैं और हमें, क्योंकि हमारा कॉमन एनिमी है, हमारा भी एनिमी ब्रिटिश है, और जो खिलाफत, खिलाफत के साथ में जो लोग खड़ा होना चाहते हैं उनके लिए भी आ, उनका जो भी एनिमी ब्रिटेन है ना, ब्रिटिश है, तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो हम दोस्ती कर लेते ताकि हम यूनाइट करके एक बड़ी लेवल पर लड़ाई कर पाए, ठीक है। तो नाइनटीन नाइनटीन में खिलाफत कमेटी फॉर्म हुई, ठीक है, और इसको किसने लीड किया, मोहम्मद अली और शौकत अली ने। अब गांधी जी ने जो सोचा, गांधी जी ने सोचा कि हम खिलाफत और स्वराज, जो हमारे दो इश्यूज हैं, खिलाफत और स्वराज, इन दोनों को साथ में जोड़ के जो हमारा सत्याग्रह करना चाह रहे हैं उसको बड़े लेवल पे कर सकते हैं और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बना सकते हैं, ठीक है।
अब आ जाओ भाई non cooperation movement. Non cooperation movement क्या है? सिंपल सा नाम से तुमको क्या समझ में आ रहा है? नॉन कोऑपरेशन, ठीक है। तो गांधी जी ने 1909 में अपनी एक पहले ये किताब लिखी थी जिसका नाम था हिंद स्वराज। उन्होंने उसमें साफ बोला था कि भाई ये जो अंग्रेजों का राज यहां पर आया है ना, ये उनके कारण नहीं आया, उनके कैलिबर के कारण नहीं आया, ये हमारे कारण आया, क्योंकि हमने बिल्कुल बोला कि आ बैल मुझे मार, ठीक है, हमने कोऑपरेट किया, हम बैठे कि चलो ठीक है आओ, राज करना, हाँ कर लो कर लो, कोई दिक्कत नहीं, अच्छा हमारी हमारी बिल्डिंग से यहाँ ले लो ले लो, हमारी जमीन चाहिए ले लो, कोई दिक्कत नहीं। तो हमने कोऑपरेट किया। इसीलिए भाई पहले ही दिन अगर हम कोऑपरेट नहीं करते हैं या जिस दिन से हमने कोऑपरेट करना बंद कर दिया उस दिन अंग्रेज भाग जाएंगे ना, क्योंकि अंग्रेज कितने कम है भाई, मुश्किल से चालीस पचास हजार अंग्रेज होंगे और करोड़ों इंडियंस है भाई, कुछ भी कर सकते हैं ना हम तो, ठीक है। चलो, तो गांधी जी ने बोला कि भाई हम ये जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है इसको धीरे धीरे स्टेजेस में अनफोल्ड करेंगे, है ना, एक साथ तो कर नहीं सकते। तो कैसे अनफोल्ड किया? उन्होंने बोला कि सबसे पहले तो हम सारे टाइटल सरेंडर कर देंगे, है ना। जैसे गांधी जी को टाइटल था केसर हिंद, या, या शायद किसी और का था, या गांधी जी को मतलब जो भी टाइटल्स या जो भी ऐसा ओहदा, जो भी ऐसा पद या कोई अवार्ड अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने किसी इंडियन को दे रखा है तो वो सरेंडर कर देगा, मतलब वो छोड़ देगा उसको कि मैं नहीं रख रहा है, ठीक है। बॉयकॉट, जितनी भी सिविल सर्विसेज है सबको बॉयकॉट करेंगे, आर्मी पुलिस में जो भी लोग नौकरी कर रहे हैं वो सब छोड़ के आ जाएंगे, फॉरेन गुड्स सब बैन कर देंगे। अगर तुम सोचो अगर ऐसा हो जाता है तो कितनी आसानी से फॉरेन, कितनी आसानी से ब्रिटिश रूल खत्म हो जाएगा, क्योंकि उनके आर्मी के अंदर मैक्सिमम लोग तो हमारी इंडियंस, अगर उनके आर्मी में से सारे इंडियंस बाहर आ जाएंगे तो उनके पास बचेगा क्या, ठीक है। उस केस में अगर मान लो, अगर गांधी जी ने बोला कि अगर हम नॉन कोऑपरेट करते हैं और गवर्नमेंट उस टाइम भी वापस हमारे ऊपर फिर वापस हावी होती है, रिप्रेस करती है, फिर से हमारे कोशिश को बंद करने की कोशिश करती है, तो तब हम लॉन्च करेंगे असली सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। तो civil disobedience movement non cooperation movement का एक एडवांस्ड पार्ट है जो हम आगे चल के देखेंगे, ठीक है। अब the non cooperation Khilafat movement began in January 1921। तो ये आ गई हमारी भैया पहली चीज जो हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़नी है। इसके अंदर हमें बस दोनों मूवमेंट्स यानी कि non cooperation civil disobedience movement, इसमें दो तीन चीजें पढ़नी है कि इस मूवमेंट का अलग अलग लोगों पे क्या असर था। देखो मैंने शुरू में भी तुमको बताया कि सबके लिए आजादी का मतलब अलग अलग है। कोई गरीब इंसान चाहेगा कि वो आजाद हो जाएगा तो उससे किसी और के लिए बंधुआ मजदूरी नहीं करनी पड़ेगी। कोई अमीर बिजनेसमैन चाहेगा कि जब वो आजाद हो जाएगा तो अपने बिजनेस बिजनेस को इजीली एक्सपांड कर सकता है। कोई स्टूडेंट चाहे कि जब वो आजाद हो जाएगा तो उसकी पढ़ाई सही से हो सकती है और उसको ब्रिटिशर के साथ में डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना पड़ेगा। तो कुल मिला के आजाद सबको होना था, पर सबके मोटिव अलग अलग थे, सबके अलग अलग मोटिव थे कि हमको आजाद क्यों होना है, ठीक है। चलो अब देखते हैं भैया मूवमेंट इन द टाउन। जैसे मैंने तुमको बताया कि अलग अलग लोगों के लिए हमको दोनों मूवमेंट्स को स्टडी करना है। तो पहले हम नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को देखते हैं। टाउन्स मतलब शहरों के अंदर क्या हुआ। शहरों के अंदर भाई मिडिल क्लास लोग थे, तो ऑब्वियसली बात है कि मिडिल क्लास लोगों ने बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया, बहुत ही ज्यादा एंथुसियास्टिक थे कि हाँ भाई अब अब आ गया है मौका, अब आ गया है, अब अब हम आजाद होकर दिखाएंगे, ठीक है। हजारों स्टूडेंट्स जो थे उन्होंने गवर्नमेंट कंट्रोल इंस्टीट्यूट छोड़ दिए, हेड मास्टर्स, लॉयर्स, इन सबने अपनी अपनी नौकरी छोड़ दी। जो भी काउंसिल इलेक्शंस थे जिसमें इलेक्शंस में पार्ट लेना होता था वो सारे जितने भी लोग वहां पर पार्ट ले रहे थे उन सबने छोड़ दिया, एक्सेप्ट फॉर मद्रास, क्योंकि यहां पर कुछ कांग्रेस का सीन था, ठीक है। अब फॉरेन गुड्स जितने भी थे वो सब बॉयकॉट कर दिए गए। जितने भी लिकर शॉप्स थी, मतलब जो भी अल्कोहल वाली शॉप्स थी, उन सबको लूट लिया गया। लोग अंदर गए, तोड़ा फोड़ी करके सारे पैसे लूट लिए, क्योंकि वहां से एक बहुत इंपॉर्टेंट टैक्स आता था गवर्नमेंट को, ठीक है। और लोगों ने क्या किया, फॉरेन क्लॉथ बंद कर दिए और इंडियन खादी जो क्लॉथ है, जो बिल्कुल प्योर खादी होता है, वो कपड़ा पहनना चालू कर दिया। तो इससे क्या हो कि हमारे जो इंडियन हैंडलूम्स है उनके बिजनेस भी बढ़ गया, है ना। अभी तक क्या हो रहा था कि फॉरेन क्लॉथ्स पहन लेते थे हम तो इजी होता था, तो हम अभी जैसे आज की डेट में मैंने क्या कर रखा है, ये इस टाइप की एक वेस्टर्न टी शर्ट ही पहन रखी है, ठीक है। तो इसके कारण जो हमारा इंडियन कल्चरल जो वो होता है हैंडक्राफ्ट या फिर इंडियन कल्चरल जो ट्रेडिशनल वेयर होता है, उसके जो बिजनेस थे वो ठप हो जाते हैं। पर इस टाइम पे जब खादी का हमने वापस से वो चालू की वेव, तो वो वापस बिजनेस बढ़ने लग गया, ठीक है। चलो अब क्या हुआ कि सिटीज के अंदर धीरे धीरे मूवमेंट, अभी पहले हमने सिटीज की पूरी स्टडी कर लेते हैं, फिर हम धीरे धीरे गांव पे आएंगे, फिर हम धीरे धीरे किसानों पे आएंगे। तो अभी जो टाउन्स के अंदर जो मूवमेंट है धीरे धीरे ठंडा पड़ गया। क्यों ठंडा पड़ा भाई? इसका मेजर रीजन था कि भाई लोगों ने वो फॉरेन क्लोथ जला तो दिया, खादी पहनना भी चालू कर दिया, पर लोगों को रियलाइज हो कि यार बॉस एक बात मुझे बताओ कि खादी कपड़ा महंगा तो बहुत है, है ना, और हम अफोर्ड तो कर नहीं सकते, हम तो सिर्फ ये जो बाहर से सस्ता कपड़ा आता है वही अफोर्ड कर सकते हैं, तो अब हम पहने क्या, है ना, बिना कपड़ों के तो घूम नहीं सकते, है ना, बेयर बॉडी लेके तो बाहर जा नहीं सकते, कपड़े तो पहनना ही है, और खादी क्लॉथ हम अफोर्ड कर नहीं सकते, हमने ताव ताव में जला तो दिए कपड़े इनके, पर हम अफोर्ड कैसे करेंगे खादी क्लॉथ। तो हम तो धीरे धीरे लोग वापस से वेस्टर्न वही फॉरेन क्लॉथ्स पे शिफ्ट हो गए। दूसरा, स्टूडेंट जो थे उनको लगा कि यार भाई हमारे पास अब ऑप्शन क्या है, हमने नौकरियां तो छोड़ दी है पर अभी कुछ चेंज हो नहीं रहा है, सरकार भी कुछ कर नहीं रही है ना, तो ये देश छोड़ के जा रही है, तो अभी अगर हम छोड़ देंगे तो हम करेंगे क्या जीवन में, हम पढ़ाई लिखाई कहां करेंगे। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू था। जितने भी लॉयर्स थे वो सारे वापस से गवर्नमेंट कोर्ट्स में ज्वाइन करने लगे कि भाई जितने भी टीचर्स थे सब अपनी अपनी नौकरी पर लग गए कि भाई हम खाएंगे क्या, रोटी का, मैं अपने परिवार को रोटी कैसे खिलाऊंगा, इस मूवमेंट के जरिए मैं रोटी तो नहीं खिला सकता ना, ठीक है। चलो अब देखते हैं कंट्री साइड, मतलब थोड़े जो गांव के इलाके थे वहां पर क्या हुआ। तो अवध के अंदर एक हम सबसे पहले देखेंगे अवध की कहानी। अवध के अंदर जो पेजेंट्स थे यानी कि जो छोटे किसान थे उनको लीड किया था बाबा रामचंद्र ने। बाबा रामचंद्र कौन है? ये एक इंडेंचर्ड फिजी फिजी के लेबर है, मतलब कि अंग्रेजों ने क्या किया था कि आ, ऐसे बहुत सारे इंडेंचर्ड लेबर, मतलब कि जिनको बेच देते हैं ना, मतलब जैसे कि हजार लेबर्स का एक लॉट बेच दिया किसी एक इंसान को, तो वो अपने हिसाब से काम कराएगा, उनको कोई सैलरी वैलरी कुछ नहीं मिलेगी, बस मजदूर हैं और उनको किसी ने खरीद रखा है, किसी और की प्रॉपर्टी है। तो इस टाइप से बाबा रामचंद्र को भी फिजी ले जाया गया था। जब ये वापस इंडिया में आए तो इन्होंने अवध के अंदर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को लीड किया, ठीक है। यहां पे जो मूवमेंट था किसके अगेंस्ट था भाई? जैसे सिटी के अंदर मूवमेंट किसके अगेंस्ट था? फॉरेन क्लॉथ्स, लिकर शॉप्स और गवर्नमेंट कंट्रोल इंस्टीट्यूट्स। यहां पर किसके अगेंस्ट था? तालुकदार और लैंडलॉर्ड। इन्होंने क्या डिमांड किया कि भाई रेवेन्यू और बेगार ये सब बंद हो। बेगार मतलब कि अनपेड लेबर, मतलब बिना पैसे की लेबर, तो ये सब बंद हो। कई जगह पर नाई धोबी बंद हुए। नाई धोबी बंद मतलब कि नाई नाई जो बाल काटता है, धोबी मतलब जो कपड़े धोता है, मतलब इस टाइप की जो भी चीजें करते थे उन लोगों ने करना बंद कर दिया। अब सोचो तुम, ये जो अमीर लोग हैं, जो अमीर लैंडलॉर्ड्स हैं, जो तालुकदार हैं, इनके घर में जब झाड़ू पोछे के लिए काम वाली बाई नहीं आएगी, बर्तन धोने के लिए काम वाली बाई नहीं आएगी, तब उनको दिमाग तो खराब होगा ना इनका, है ना। तो खुद तो बर्तन धोएंगे नहीं, तो इनको तब वैल्यू रियलाइज होगी कि हम नहीं आएंगे, अब तुमको हमारा काम करना पड़ेगा, ठीक है, इस टाइप से। 1920 में जवाहरलाल नेहरू अवध के विलेजेस देख रहे थे, तो उन्होंने काफी सारे लोगों से बात की और फिर अक्टूबर तक उन्होंने अवध किसान सभा सेटअप की। मतलब बाबा रामचंद्र और जवाहरलाल नेहरू ने और कुछ और लोगों ने अवध किसान सभा सेटअप की, जहां पर उन्होंने ये जो अवध के पेजेंट्स थे इनका सपोर्ट किया, इनके साथ में काम करना चाहा कि भाई हम आपको अपने राइट दिलवाएंगे, ठीक है। पर इससे क्या हुआ कि कई सारे कांग्रेस की लीडरशिप, जो कई सारे कांग्रेस के लीडर्स अनहैप्पी थे। क्यों? क्योंकि बहुत सारे इन्हीं तालुकदार में से बहुत सारे लोग कांग्रेस में भी थे, है ना। तो कांग्रेस के, अब देखो तुम सोचो कि मैं ही कांग्रेस का पार्ट हूं, है ना, और मैं एक रिच तालुकदार हूं, और मेरे ही अगेंस्ट कांग्रेस एक कमेटी बनाए अवध किसान सभा, जिसमें आप मेरे ही अगेंस्ट लड़ रहे हो, मेरे ही मे, मेरे ही पेट पे लात मार रहे हो, तो मुझे तो अच्छा नहीं लगेगा ना, मैं कांग्रेस का भी हूं। तो अब देखो तुम तुम खुद सोचो ना, अगर तुम कांग्रेस के हो और मैं तुम्हारे ही खिलाफ लड़ रहा हूं, मतलब एक कांग्रेस का व्यक्ति कांग्रेस के ही खिलाफ लड़ रहा है, तो तुम सोचो ना कितनी वो होगा, बहुत सारे लोगों को फेवर में नहीं होंगे इसके, ठीक है। चलो, तो कई सारे जो तालुकदार और मर्चेंट्स के घर थे वो लूट लिए गए। कई सारे जगह पे लोकल लीडर्स को यह बताया गया कि गांधी जी ने ऐसा बोला है। देखो कई सारी जगह पे अफवाह भी फैली कि गांधी जी ने ऐसा बोला है कि भैया टैक्सेस मत दो और जितना भी लैंड है वो वापस गरीबों में बंट जाएगा, मतलब सारे गरीबों को फ्री में लैंड मिल जाएगा। अब क्या हुआ कि जब भी अब व्हाट्सएप, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, तो यार इंटरनेट तो था नहीं कि आप ऑथेंटिसिटी चेक कर सको, तो जो भी सुनी सुनाई बातें होती थी, जो भी कानाफूसी होती थी, उससे बातें आगे बढ़ जाती थी और ऐसे अफवाहें आगे फैल गई, जबकि गांधी जी ने ऐसा कुछ बोला ही नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए गांधी जी के नाम पर बहुत सारे उल्टे सीधे काम भी हुए थे, ठीक है। अब ट्राइबल एरियाज की बात करते हैं, तो ट्राइबल एरियाज के अंदर गांधी जी का जो मैसेज था वो अलग ही तरीके से लिया गया, ठीक है। अब militant guerrilla movement spread in 1920 in Gudem hills of Andhra Pradesh. Militant guerrilla movement, ठीक है। अब लोग जो थे वो एंग्री क्यों थे? लोग गुस्सा इसलिए थे क्योंकि जो मिलिटेंट गुरेला मूवमेंट था इसके बाद में क्या हुआ था कि जितने भी ट्राइबल लोग थे इनको फॉरेस्ट में एंट्री बैन हो गई थी, मतलब इनको फॉरेस्ट में एंट्री करना अलाउ ही नहीं था, ठीक है। और इनको क्या करना पड़ता था, उनको बेगार और अनपेड वर्क, यानी कि बिना काम के, बिना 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 पैसे के लेबर करना पड़ता था, बिना पैसे के दिन रात काम करना पड़ता था अंग्रेजों के लिए। ना उनको कुछ पैसे मिलते थे, ना उनको कुछ और मिलता था, उनको बस वही बंधे हुए मजदूरों की तरह काम करना पड़ता था। और सबसे बड़ी चीज ये थी कि उनको फॉरेस्ट में एंट्री नहीं मिलती थी। अब तुम सोचो जो ट्राइबल लोग हैं उनका तो सब कुछ ही फॉरेस्ट है, उनका तो पूरा लाइवलीहुड फॉरेस्ट है, उनका रोटी कपड़ा मकान सब कुछ फॉरेस्ट से ही है, वो तो फॉरेस्ट को पूजते हैं, उनका पूरा कल्चर, उनकी पूरी सोसाइटी फॉरेस्ट के ऊपर बेस्ड है। अब आप उनकी एंट्री फॉरेस्ट में ही बैन कर दोगे तो फिर उनको कितना बुरा लगेगा, ठीक है। अब यहां पर जैसे बाबा रामचंद्र ने अवध के पेजेंट्स को लीड किया, वैसे यहां पर कहां पर ये आंध्र प्रदेश के अंदर गुडेम हिल्स के अंदर अल्लूरी सीताराम राजू ने लीड किया। इन्होंने क्या किया, अल्लूरी सीताराम राजू जो है उन्होंने खुद को ऐसे क्लेम कर रखा था कि वो भगवान के एक अवतार है और उनके पास में कुछ स्पेशल पावर्स है, तो लोगों ने मानी भी उनकी बात और उनको लीडर की तरह ट्रीट किया। और ये गांधी जी से बड़े, अब वो थी कि नहीं थी वो अलग बात है, पर अभी हमको जितना ध्यान रखना है कि वो गांधी जी के ख्यालों से बहुत इंप्रेस्ड थे और उनको ऐसा लगता था कि लोगों को ये लेकर वेकर भी बंद कर देना चाहिए, ठीक है। अब आते भाई स्वराज इन प्लांटेशन, मतलब कि किसानों के ऊपर क्या था। तो प्लांटेशन वर्कर्स, जो आसाम के प्लांटेशन वर्कर्स थे, यहां पर हम आसाम, जो हम अलग अलग एग्जांपल्स ले रहे हैं, मतलब बहुत सारी जगह पर अलग अलग हुआ होगा, पर हमें जो किताब के अंदर मेनली दो तीन एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे कंट्री साइड के अंदर हमने अवध का एग्जांपल देखा है ना, फिर ट्राइबल के अंदर हमने गुडेम हिल्स का देखा कि वहां पर जो ट्राइबल लोग रहते थे, फिर अभी प्लांटेशंस के अंदर हम आसाम का देखेंगे। तो आसाम में क्या होता है हमको पता है भाई, टी गार्डन्स होते हैं बहुत सारे, है ना। टी गार्डन्स मतलब कि वो जो चाय के गार्डन्स होते हैं वो। तो वहां के जो वर्कर्स थे, वहां के जो प्लांटेशन वर्कर्स थे, उनके लिए पता है आजादी का मतलब क्या था? उनके लिए आजादी का बस इतना सा मतलब था कि हमें टी गार्डन छोड़ के बाहर जा सके हमारी इच्छा से। वो वहां से भी बाहर नहीं जा पाते थे। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने एक इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट लागू कर रखा था 1859 में। इस इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट के तहत बिना अंग्रेजों से परमिशन लिए वो खेत छोड़ के ही बाहर नहीं जा सकते। तुम छोड़ो मार्केट वार्केट छोड़ो, उनको कुछ और किसी रिश्तेदार से मिलना हो तो जा ही नहीं सकते बिना अंग्रेजों की इच्छा के। तो तुमको एक ही जगह पे बांध लिया गया है। देखो कितनी पेनफुल बात है ये, ठीक है। तो उनके लिए आजादी बस इतनी सी थी कि भैया हमको ऐसे बाहर निकलने का मौका मिल जाए। अब जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आया तो उनको लगा कि भाई अब गांधी राज आ रहा है, तो अब हम रूल्स तोड़ के जा सकते हैं। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, उनको अलाउ तो था नहीं, उनको एंट्री तो मतलब उनको एग्जिट करना अलाउड ही नहीं था कि आप छोड़ के जा ही नहीं सकते टी गार्डन, आपको दिन रात यहीं काम करना पड़ेगा। तो उन्होंने सोचा कि अब गांधी राज आ रहा है तो अब हम अपनी मनमानी करते हैं, अब हम निकलते हैं यहाँ से और निकल के यहाँ से भाग जाते हैं। तो यहाँ से बहुत सारे लोग भाग निकले आसाम के टी गार्डन में से। पर दिक्कत ये हुई कि उस दिन उनकी किस्मत खराब थी, उस दिन बहुत सारी रेलवे और ये स्ट्राइक चल रही थी, ठीक है, रेलवे और स्टीमर स्ट्राइक चल रही थी, मतलब कि वो वहां से कहीं जा भी नहीं सकते थे। तो थोड़ी देर बाद ही पुलिस ने उनको, जो भी वहां की जो पुलिस थी, उन्होंने उसको वापस से पकड़ लिया और बहुत ब्रूटली मारा, जितने भी लोगों ने भागने की जरूरत की, ठीक है। तो ये दिक्कत आ गई, है ना। अब क्या हुआ भाई, प्लांटेशन ये सारी चीजें चल रही थी, माराकूटी तो हो ही रही थी। अब क्या हुआ कि चौरी चौरा, गोरखपुर में चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था। चौरी चौरा एक जगह है गोरखपुर के अंदर, वहां पर क्या हुआ था कि एक पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन चल रहा था अगेन, पर पुलिस के साथ में उनकी बहुत ही घमासान हो गया, मतलब पुलिस के साथ में उनका बहुत ही एक क्लैश हो गया, ठीक है। तो लड़ाई झगड़ा वहां पर चालू हो गया। और क्या हुआ कि चौरी चौरा इंसिडेंट के अंदर जो जो लोग थे उन्होंने एक पूरा पुलिस स्टेशन जला दिया, जिसके कारण कुछ 22 पुलिस ऑफिसर्स की डेथ हो गई। मतलब 22 पुलिस ऑफिसर्स मर गए वहां पर, पुलिस स्टेशन जला दिया लोगों ने गुस्से में आके, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि भाई ये जो अब गांधी जी को रियलाइज हुआ कि भाई हम जिस नोशन पे चल रहे थे नॉन वॉयलेंस के, वो चीज तो यहां पर फॉलो हो ही नहीं, उल्टा और इतना वॉयलेंस हो गया। तो गांधी जी ने वहीं पे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को कॉल ऑफ कर लिया, यानी कि बंद कर दिया, ठीक है। तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट गांधी जी ने वहीं पे बंद कर दिया। क्यों बंद कर दिया? क्योंकि भैया हमारा हमें नॉन कोऑपरेशन में चलना था, पर हमें नॉन वॉयलेंस में भी चलना था, मतलब हमें वॉयलेंस, हमें हथियार नहीं उठाने थे। पर जब उनको चौरी चौरा का पता चला और बाकी इंसिडेंट पता चले, मेन जो रीजन था ना, तुमसे पूछा जाए, देखो एग्जाम के अंदर तुम्हें अगर आएगा कि what was the major reason for calling off non cooperation movement, तो तुम्हें चौरी चौरा वाला इंसिडेंट बताओगे, ठीक है। ये वाला, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दो मार्क्स में आ सकता है, ठीक है। मैं तुम्हें साथ साथ बताते चल रहा हूं, ये सब नोट करते जाना, ठीक है। तो ये इंसिडेंट के कारण गांधी जी को लगा कि भाई नॉन कोऑपरेशन और नॉन वायलेंस के साथ चलना, हथियार नहीं उठाने, किसी की जान नहीं जानी चाहिए, ठीक है। चलो अब आते हैं सिविल डिसोबीडियंस की तरफ। क्या हुआ, जब गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद किया तब कांग्रेस के अंदर बहुत ही ज्यादा इंटरनल डिबेट होने लग गई। तो कांग्रेस के कुछ लोग जो थे वो अलग-अलग हिस्सों में बढ़ गए। कुछ लोगों को लग रहा था कि ये कुछ नहीं हो रहा है, मास एजिटेशन है, फालतू की चीजें, नॉन कोऑपरेशन क्या क्या हुआ, इससे कुछ भी नहीं उखाड़ पाए हम, है ना, वहीं के वहीं हैं जाते हैं। तो कुछ लोगों को लगा कि नहीं, हमको ना पॉलिटिक्स के अंदर जाना चाहिए, मतलब हमको पॉलिटिक्स में पार्ट लेना चाहिए। तो दो लोग जो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू है, इन दोनों ने कांग्रेस के अंदर अपनी ही एक अलग स्वराज पार्टी बना ली विद इन कांग्रेस, क्योंकि इनका ऐसा मानना था कि भाई हमको काउंसिल इलेक्शंस लड़ने चाहिए, मतलब हमको अगर सरकार को बदलना है तो हमें सरकार के अंदर घुस के ही वहां पर रूल्स चेंज करने पड़ेंगे, हम बाहर से कुछ भी जितना भी चिल्ला रहे उससे चेंज नहीं होने वाला, मास एजिटेशन, नॉन कोऑपरेशन सबसे कुछ चेंज नहीं होने वाला, हमको सरकार के अंदर घुस के, सिस्टम के अंदर घुस के चेंज करना पड़ेगा। तो कौन दो लोग थे वो जिन्होंने स्वराज पार्टी लॉन्च की? सी आर दास, मोतीलाल नेहरू। याद रखना, एक मार्क्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, एक मार्क्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। या ये भी पूछा जा सकता है कि कांग्रेस के कौन से दो ऐसे लीडर थे जिनको लगा था कि इलेक्शन से हमारा काम हो सकता है, यानी कि हमें इलेक्शन के लिए जाना चाहिए, ठीक है। पर कुछ जो यंग लीडर थे जैसे जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस थे, इनको अभी भी लग रहा था कि नहीं भाई हमको पूर्ण स्वराज चाहिए, हमको किसी और की सरकार में काम नहीं करना, हमें अपना ही खुद का देश बनाना है, हमें पूर्ण स्वराज चाहिए और हम खुद के लिए ही काम करेंगे और हम मास एजिटेशन के थ्रू ही जाएंगे, हमें किसी के भी इलेक्शन के अंदर, किसी भी सरकार के अंदर पार्ट नहीं लेना, ठीक है। अब उसी टाइम पे इंडिया को वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक, पूरा उसी time world wide economic depression भी चल रहा था, जैसे भी कोविड के टाइम पे चल रहा था, तो उस टाइम पे चल रहा था, तो इंडिया को उससे भी बहुत नुकसान हुआ, ठीक है। एग्रीकल्चर प्राइस जो थे वो 1926, 1926 में गिरने लग गए और 1930 तक तो खत्म ही हो गए एक तरीके से। तो इसके कारण एग्रीकल्चर गुड्स जो थे वो धीरे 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 उनका जो एक्सपोर्ट्स वो सब डिक्लाइन हो गया और जितने भी पेजेंट्स वगैरह थे इन सबको अपने रोजी रोटी चलाना बहुत मुश्किल हो गया, ठीक है। और by 1930 the country side was in turmoil, मतलब कि कंफ्यूजन, ठीक है, मतलब कि भाई ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च हुआ, बंद हो गया। अब ये 1930 में कंट्री साइड के जो लोग थे, जो थोड़े पेजेंट्स वगैरह थे, उनको तो पता ही नहीं चल रहा था कि अब जिंदगी में होगा क्या हमारे साथ में, उनको कोई आइडिया नहीं कि भाई ढंग से चल पाएगा देश, नहीं चल पाएगा, हमें क्या करना है क्या नहीं करना है, तो ये बड़ा कंफ्यूजन चल रहा था, ठीक है। चलो इसी बीच आता है साइमन कमीशन। साइमन कमीशन क्या है? साइमन कमीशन, अब देखो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये सब देखा तो सही कि भाई इतने सारे वो चल रही है, है ना, डिप्रेशन भी चल रहा है, लोग गुस्सा भी हैं, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट भी हुआ, तो इन सबको को थोड़ा कंट्रोल करने के लिए क्या किया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, वहां से एक साइमन कमीशन भेजे जिसके अंदर काफी सारे लोग थे। और वो साइमन कमीशन क्यों भेजी? ताकि इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने बना रखा है उसमें कुछ चेंजेस कर पाए, ठीक है। अब दिक्कत ये थी सबसे बड़ी कि हमारे फेवर में चेंजेस करने हैं आपको और हमारा ही कोई आदमी नहीं है आपके ग्रुप में, मतलब उस साइमन कमीशन में एक इंडियन भी नहीं था, ठीक है। अगर आप उसमें कुछ इंडियंस रखते तो हम सही से इनपुट दे पाते कि क्या चीज चेंज करनी, क्या चीज चेंज नहीं करनी। आपने तो बस अंग्रेजों को ही रख दिया उसमें भी, तो हम हम हमारी बात कहां रखेंगे। तो इसीलिए जब साइमन कमीशन इंडिया में आया तो सब लोगों ने इसको ट्रीट किया गो बैक साइमन, ऐसे करके ग्रीट किया। ये देखो इस टाइप से Simon go back, Simon go back के नारे लगाए, ठीक है। चलो अब अब क्या हुआ कि लोग, अब लॉर्ड इरविन, लॉर्ड इरविन ने देखा कि यार ये लोग तो हैं, इनका तो कुछ नहीं हो पाएगा, मतलब ये लोग तो बहुत ही गुस्से में हैं, तो अगर हमको इनका दिल जीतना है, हमको इनको थोड़ा ठंडा करना है, तो इनको थोड़ी बहुत ना गोली देनी पड़ेगी, थोड़ी बहुत पट्टी पहनानी पड़ेगी। तो उन्होंने क्या पट्टी पहनाई, उन्होंने अक्टूबर 1929 में एक चीज अनाउंस कर दी कि हम इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दे देंगे, ठीक है। मतलब बस ये है कि हाँ डोमिनियन मतलब कि इंडिया, हाँ एक इंडिया एक कंट्री है, बट ब्रिटिश चला रहे हैं उसको, है ना। मतलब अभी तक कैसे चला रहे थे, वो सिर्फ अपने नाम से चला रहे थे। तो उन्होंने सोचा कि यार नहीं यार हम एक इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दे देंगे कि चलो ठीक है यार तुम थोड़े बहुत इंडियंस भी अपना अपना वो कर लो, पर हाँ मेनली तो हम ही चलाएंगे। और दूसरा क्या है, एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो कांग्रेस के लीडर्स ने बोला चल भाई है ना, इतना भी आसान नहीं चाहिए तेरा कि तू तेरे एहसान में हमको डोमिनियन स्टेटस दे दे और हमारे साथ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कर ले, ठीक है, हम तो पूर्ण स्वराज के लिए ही लड़ेंगे, हमको ये सब फालतूगिरी नहीं चाहिए, ठीक है।
तो क्योंकि आईएनसी यानी कि कांग्रेस का 1929 में जो एक लाहौर में सेशन हुआ था, उसमें उन्होंने डिसाइड कर दिया था कि भाई हम सिर्फ पूर्ण स्वराज के लिए लड़ेंगे, ये आलतू फालतू का बीच का रास्ता नहीं निकालना आपको, ठीक है। अब जवाहरलाल नेहरू ने इसी दिन क्या किया, 26 जनवरी 1930 को बोला कि इंडिया इंडिपेंडेंट है, जबकि था ही नहीं। उन्होंने सेलिब्रेशन मनाना चालू कर दिया। पर अब लोगों को पता था कि भाई सेलिब्रेशन तो फालतू मना रहे हैं, है ना, फालतू हमें जाना नहीं है, डर वर लगता है, तो इसलिए इस सेलिब्रेशन में कुछ ज्यादा अटेंशन मिला नहीं लोगों का, ठीक है। खैर वो अलग बात है। अब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है क्या एक्चुअली, इसके क्या क्या फीचर्स है? तो सबसे पहले नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से एक स्टेप आगे है। क्यों? क्योंकि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में हमने लोगों को क्या बोला था कि आप कोऑपरेट करना बंद कर दो। यहां पर हम लोगों को क्या कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कि आप कोऑपरेट तो मत ही करो, मतलब जो आप नॉन कोऑपरेशन कर रहे थे वो तो करो ही करो, उसके साथ में आप डिसओबे भी करो, मतलब रूल्स भी तोड़ो, है ना। पहले तो आपको बस कोऑपरेट करने से मना किया था, कोऑपरेट करने से मना किया था, अब हम आपको बोल रहे हैं कि कोऑपरेट मत करो, ये तो चल, कोऑपरेट नहीं कर रहे हो तो सही है, है ना, मतलब कोऑपरेट तो करना ही नहीं है, ये तो बिल्कुल सही बात है, पर इसके साथ में रूल्स भी तोड़ना है, रूल्स भी तोड़ना है, ठीक है। तो कैसे, देखो भाई सिंपल सी बात है, मैं तुम्हें बताता हूं इस पूरे चैप्टर के अंदर क्या होगा कि जब भी हमने इंडियंस को कुछ बोला ना करने का, तो उन्होंने सबसे पहले कपड़े जलाए हैं और लिकर शॉप्स को लूटा है, ठीक है। और जब भी अंग्रेजों ने कुछ किया ना, उन्होंने कुछ नहीं, उनको जो थोड़ा दिख रहा था ना उधम मचा था, उसको पकड़ के जेल में डाल दिया। तू उधम मचा रहा ना, तुझे पकड़ के जेल में डाल दो, तू भी तेज चल रहा है, तुझे पकड़ के जेल में डाल दो। तो बस ये काम हुआ है, दोनों पार्टीज ने ये काम किया है, ठीक है। कह रहे मजाक की बात है, समझाने के लिए बोल रहा हूँ, पर असलियत में बहुत डिफिकल्टी रही, डिफिकल्टी रही है, ठीक है। पेजेंट्स ने बोल दिया कि हम टैक्सेस वैक्सेस नहीं भरेंगे, अगेन वही Students ने जाना बंद कर दिया स्कूल। अब आते हैं भाई सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की स्टार्टिंग पे, कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट कहां से होता है। तो this is the starting of civil disobedience movement. क्या? The salt march. देखो गांधी जी को लगा, ये रीड भाई, ये स्लाइड पूरी रीड कर लेना, पर मैं तुम्हें पूरी स्लाइड का जिस्ट दे देता हूं। गांधी जी को लगा कि सॉल्ट या नमक एक ऐसी चीज है जो कि इररिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन, अमीर गरीब, किसान, बिजनेसमैन, या फिर कौन सी छोटी कास्ट, बड़ी caste, upper caste, lower caste, इन सबको साइड में रखें तो नमक एक ऐसी चीज है जो कि सबको यूनाइट करती है। भाई खाने के अंदर नमक तो सभी लोग खाते हैं ना, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, कोई किसान हो या कोई भी हो, खाने के अंदर नमक तो सबको चाहिए। तो गांधी जी को लगा कि अरे नमक एक ऐसी चीज है जो कि सब लोग ही यूज करते हैं, और नमक के ऊपर ही सरकार ने मोनोपोली बना रखी है, है ना। अगर तुम्हें नहीं पता हो तो भाई सॉल्ट लॉ था उस टाइम पे, सॉल्ट लॉ जो था वो लागू था, यानी कि अंग्रेजों ने ये बोल दिया था कि हमारे अलावा कोई भी सॉल्ट नहीं बना सकता। मतलब सॉल्ट जो कि इतना इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, उसके ऊपर गवर्नमेंट ने अपनी मोनोपोली बना रखी थी कि हमारे अलावा कोई सॉल्ट नहीं बनाएगा। सॉल्ट बनाना बहुत ईजी होता है, आपको बस वो जो सी वाटर है, जो कोस्टल, जो बीच वगैरह पे पानी मिलता है, उसको इवेपोरेट बॉयल करना होता है, उसकी एक प्रोसेस होती है, वहां से सॉल्ट बन जाता है, क्योंकि वो पानी ऑलरेडी खा रहा होता है, मतलब उसके अंदर ऑलरेडी सॉल्ट होती है, हमको उसे बॉयल करना ताकि पानी उड़ जाए और नमक वहीं रह जाए। सिंपल प्रोसेस उसकी ऐसी होती है, ठीक है। अब गांधी जी ने सोचा कि अगर हमें रूल्स तोड़ना स्टार्ट करना है तो why not start with salt. Salt, नमक इतनी बेसिक चीज है, इतनी छोटी चीज है, पर इससे भी सारे इंडियंस को हम यूनाइट कर सकते हैं। तो गांधी जी ने पहले ये करने से पहले लॉर्ड इरविन को या वाइसरॉय इरविन को 11 डिमांड्स के साथ में अपना एक लेटर भेजा कि भाई हमारी 11 डिमांड्स है, अगर आप पूरी कर दो तो ठीक है, नहीं करो तो फिर मैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चालू करवा दूंगा। तो लॉर्ड इरविन ने बोला कि हम तो नहीं कराएंगे, जो करना है कर लो। तो गांधी जी ने बोला ठीक है भैया हम कर लेते हैं, ठीक है। तो गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने सॉल्ट मार्च स्टार्ट कर दी 78 वॉलंटियर्स के साथ में, ठीक है। 24 दिन तक चली है। 6 अप्रैल को ये डांडी पहुंचे, ये रोज 90 माइल्स चलते थे, रोज मतलब एक सौ, सौ से भी ज्यादा किलोमीटर चलते थे, ठीक है। 6 अप्रैल को ये डांडी पहुंचे और यहां पर इन्होंने सॉल्ट लॉ वायलेट कर दिया, यानी कि सॉल्ट बना के वायलेट कर दिया, मतलब बॉइलिंग सॉल्ट, मतलब जो सी वाटर था उसको बॉइल किया तो सॉल्ट बन गई, और इतना करने से ही सॉल्ट लॉ वायलेट हो गया, है ना। उस टाइम पे भाई बहुत सजाएं भी थी कि अगर आपने सॉल्ट लॉ को तोड़ा तो भाई बड़ी दिक्कत हो गई, है ना। तो वो सब चीजें भी थी, पर उन्होंने सॉल्ट लॉ तोड़ दिया बड़ी हिम्मत करके, और सारे देश में ये खबर ऐसे आग की तरह फैल गई। तो सब जगह जहां जहां भी कोस्टल रीजन था, जहां जहां भी बीच वाला एरिया था, वहां वहां पे लोगों ने सॉल्ट बनाना चालू कर दिया। और जो गवर्नमेंट फैक्ट्री थी ना, उनके सामने देख देख के चिढ़ा रहे थे कि ये देखो हमने सॉल्ट बना ली है, क्या कर लोगे। तो इस टाइप से चीजें चल रही थी। तो यहाँ से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हो गया। अब जैसे जैसे मूवमेंट आगे बढ़ी तो इसमें और भी स्टेजेस आई, है ना। पहला तो सॉल्ट लॉ तोड़ना सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप थी, फिर फॉरेन क्लॉथ्स को बंद कर दिया, लिकर शॉप्स को लूट लिया, पेजेंट्स को अपने टैक्स पे करने से मना कर दिया उन्होंने, विलेज ऑफिसर से रिजाइन कर दिया, forest law forest law violate किया, मतलब वो जो ट्राइबल पीपल के साथ में प्रॉब्लम थी वो वायलेट किया, ठीक है। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सिंपल काम है ब्रिटिश गवर्नमेंट को, उनका कोई लोड नहीं है, उनको जब भी दिखता ना कि कोई उधम मचा रहा है तो बस उसको अरेस्ट कर लो। तो उन्होंने क्या, बहुत सारे कांग्रेस लीडर्स को अरेस्ट करना चालू कर दिया। अब भैया जब कांग्रेस वालों ने देखा या बाकी इंडियंस ने देखा कि ये तो हमारे लीडर्स को अरेस्ट कर रहे हैं, तो उनका दिमाग और खराब हुआ, तो फिर वापस वही क्लैश होना चालू हुआ, वापस वही लड़ाई झगड़ा चालू हो गया, ठीक है। अब्दुल गफ्फार खान जो गांधी जी के एक बहुत डिवोटेड डिसाइपल थे, उनको भी अरेस्ट कर लिया 1930, मतलब गांधी जी के ही डिसाइपल को, जो गांधी जी के भक्त हैं, जो इतने क्लोजली उनके साथ काम कर रहे हैं, उनको ही आपने अरेस्ट कर लिया, ठीक है। अब शोलापुर के अंदर वायलेंस जो है वो वापस आ गया, शोलापुर में भी बहुत वायलेंस हुआ, मतलब बहुत मारा पीटी, खून खराब हुआ, और गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया, है ना। अब गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया तो दिक्कत क्या हुई, जब गांधी जी को अरेस्ट किया तो लोगों का दिमाग बहुत खराब हो गया कि भाई आपने गांधी जी को कैसे अरेस्ट कर लिया, है ना। तो इसीलिए गवर्नमेंट की वैसी फट गई। गांधी जी को अरेस्ट करना मतलब बहुत बड़ी डील थी कि आप गांधी जी को अरेस्ट कर रहे हो, तो लोगों के लिए तो मसीहा है। अब अगर आपने उनको अरेस्ट कर लिया तो भाई लोगों का तो होगा दिमाग खराब। तो गवर्नमेंट को इस बात का पता था कि भैया अब तो अपनी फटी पड़ी है, अपने को कुछ तो करना पड़ेगा। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, बहुत ही ब्रूटली, बहुत ही ब्रूटली सबके साथ में ट्रीटमेंट किया। मतलब कोई भी थोड़ा बहुत करता था लाठी चार्ज, मारा कुटी, फायरिंग, ये सारी चीजें चालू कर दी, ठीक है। अब महात्मा गांधी को लगा कि भाई ये फिर से वायलेंस हो रहा है, मतलब कि आप हमारे यहां पर अभी भी नॉन वायलेंस से आजादी नहीं मिल सकती है, इसके थ्रू भी लोगों ने वायलेंस अभी भी चालू कर दिया है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने मूवमेंट जो था उसको वापस से बंद कर दिया। जैसे नॉन कोऑपरेशन को भी चौरी चौरा के कारण कॉल ऑफ किया, वैसे यहां पर भी शोलापुर ये सारे इंसिडेंट्स के बाद में उन्होंने इस मूवमेंट को भी कॉल ऑफ कर लिया। और 5 मार्च 1931 को इरविन के साथ में एक समझौता कर लिया, ठीक है। अब जो पहले तो इरविन ने मना कर दिया कि हम तो नहीं करेंगे, जो करना है कर लो, पर अब इरविन की भी फट गई कि भैया लोग जो है पागल हो गए, तो उससे पहले गांधी जी के साथ में कुछ तो समझौता कर लो, ठीक है। अब साइन हुआ Gandhi Irwin pact. Gandhi Irwin pact कब साइन हुआ? ये हुआ था दिसंबर 1931 में, ठीक है। चलो तो क्या हुआ था, अच्छा गांधी इरविन पैक्ट का एक मेजर इंपॉर्टेंट पार्ट यह है कि गांधी जी को गांधी जी के साथ में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करने के लिए रेडी हो गए थे। तो गांधी जी को लंदन बुलाया गया, मतलब गांधी जी यहां से गए लंदन, है ना। दिसंबर 1931 को गांधी जी लंदन गए, वहां पर सारे नेगोशिएशन हुए, पर गांधी जी वहां से डिसअपॉइंटेड है। मतलब यहां से इरविन ने तो बड़े बड़े सपने उनको बेच के भेजा था कि गांधी जी आप तो जाओ, वहां पे बढ़िया काम हो जाएगा, आपका सारा समझौता हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आप जाओ थोड़े दिन के लिए। अब व्हाट्सएप तो था नहीं, कोई ऐसी बहुत तेज फ्लाइट्स भी नहीं चल रही होती थी, है ना, कोई ना तो इंटरनेट था कि भाई सब चीजें पता चल जाए। तो गांधी जी जब तक वहां थे तब तक उनको बिल्कुल पता नहीं चल रहा था कि इंडिया में क्या चल रहा है, है ना। वहां तो वो इस उम्मीद से गए थे कि ये जो इरविन ने हमें जो जो सपने बेचे हैं वो हम वहां पे करेंगे और हमारे जो प्रिजनर्स वगैरह हैं उनको हम छुड़वा लेंगे, ठीक है। पर जब गांधी जी यहाँ आए तो उनको पता चला कि ओ भाई साहब यहाँ तो कुछ अलग ही सीन चल रहा है। जब गांधी जी आए तो उनको पता चला कि सरकार ने एक नई ही चीज चालू कर दी, उन्होंने गफ्फार खान और जवाहरलाल नेहरू को ही जेल में डाल दिया, कांग्रेस को इलीगल डिक्लेयर कर दिया। तो गांधी जी को लगा कि यार ये कौन सी बात होती है, मैं थोड़े दिन के लिए वहां गया तो तुमने यहां पर कुछ भी कर दिया। तो गांधी जी ने वापस से फिर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च कर दिया। पर अगेन वही एक साल के बाद में इसका थोड़ा मोमेंटम वापस कम हो गया, तो धीरे धीरे करके ठंडा पड़ गया। क्यों ठंडा पड़ा? क्योंकि यार लोग देखो सोचते हैं कि यार हम इतनी एनर्जी लगा रहे हैं, इतना टाइम इनपुट दे रहे हैं, पर कुछ उसका रिजल्ट नहीं निकाल पा रहा, तो फिर थोड़े टाइम बाद बैक ऑफ कर लेता है, ठीक है। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की पूरी जर्नी है, ये स्टार्ट हुआ, फिर स्टॉप हुआ 1931 में, फिर गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ, फिर 1932 में जब गांधी जी वापस आए उनको लगा कि भाई ये क्या हो गया, तो उन्होंने फिर से स्टार्ट किया, फिर 1934 में वापस से स्टॉप हो गया, ठीक है। अब देखते हैं कि भाई सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को अलग-अलग लोगों ने किस तरीके से देखा, किस तरीके से ट्रीट किया। तो जितने भी रिच पेजेंट्स थे उनके लिए स्वराज का मतलब क्या था? उनके लिए स्वराज वो स्ट्रगल अगेंस्ट हाई रेवेन्यूज, मतलब उनको जो ज्यादा टैक्स भरना पड़ता था, जो रिच पेजेंट्स थे, जो अमीर पेजेंट्स थे, फार्मर्स थे या अमीर जो खेती बाड़ी करने वाले लोग थे, उनको बहुत ज्यादा टैक्स देना पड़ता था। तो उनके लिए स्वराज का मतलब यह है कि भैया जब स्वराज आ जाएगा तो हमें ज्यादा टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, तो हम फ्री हो जाएंगे उस तरीके से, ठीक है। पर उनको बहुत डिसअपॉइंटमेंट हुआ कि 1931 में, क्योंकि 1931 में क्या हो कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट उन्होंने बहुत जोर शोर से पार्ट लिया, अब 1931 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट खत्म हो गया, तो इसलिए उनको ऐसा लगा कि वो उनको थोड़ा निराश हो गए। तो इसलिए जब वापस 1932 में चालू हुआ ना, तो उन्होंने पार्ट नहीं लिया। क्यों? क्योंकि जब 1931 में बंद किया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, तो उनके जो, उनके जो टैक्सेस, उनको जो रेवेन्यू कम करना था वो तो कुछ कम हुआ ही नहीं, उनको उतना ही भरना पड़ा। तो उन्होंने सोचा कि यार हमने इतनी मेहनत की, इतना टाइम दिया, इतनी एनर्जी दी, फिर भी हम तो वहीं के वहीं खड़े, तो फिर क्या मतलब पार्ट लेने से। अब पुअर पेजेंट्स की बात करते हैं, तो इनके लिए जब डिप्रेशन था तो ये रेंट भी पे नहीं कर पाते थे, है ना। तो इनको क्या था, इनके लिए क्या था स्वराज का मतलब कि भाई जो अनपेड लैंड है लैंडलॉर्ड का, वो उनको कहीं से मिल जाए, जो वो रेंट आगे पे कर दे तो वो फ्री हो जाए उससे, ठीक है। अब दिक्कत क्या थी कि कांग्रेस ये पुअर पेजेंट्स का बहुत ज्यादा अच्छे से साथ नहीं दे पाई। क्यों? क्योंकि वही सिंपल सी चीज है कि अगर आप पुअर पेजेंट्स का साथ दे दोगे तो जो रिच पेजेंट्स है, जो इनसे टैक्स वसूल करे, जो एक्चुअली जिनसे आ, आ, मतलब स्मॉल पेजेंट्स को प्रॉब्लम किससे, रिच पेजेंट्स है। अब रिच पेजेंट, अगर आप स्मॉल पेजेंट्स का साथ दे रहे हो तो आपको रिच पेजेंट्स के अगेंस्ट लड़ना पड़ेगा। अब रिच पेजेंट्स के अंदर बहुत सारे लोग कांग्रेस के ही हैं, ठीक है, जो लोग कांग्रेस को फाइनेंशियल सपोर्ट देते हैं, जो लोग कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं। अब अगर कांग्रेस पुअर पेजेंट का साथ देगी तो फिर वो रिच वाले पेजेंट्स बुरा मान जाएंगे, तो इसलिए ज्यादा अच्छे साथ नहीं दे पाए। बिजनेस क्लास की बात करते हैं तो बिजनेस क्लास के अंदर भाई फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में कुछ इंडियन मर्चेंट्स है, कुछ ऐसी कंपनी थी जिन्होंने खूब पैसा कमाया। ऑब्वियसली बात है, जब भी कोई वॉर होता है तो उस केस में क्या होता है कि आपको एम्यूनेशन चाहिए होता है, आर्मी चाहिए होती है, टेंट के लिए कपड़ा चाहिए होता है, खाने के लिए खाना चाहिए होता है। तो ये चीज बनाने वाले, जो भी वॉर इक्विपमेंट्स बनाने वाली कंपनीज है इंडिया के अंदर, उन्होंने खूब पैसा कमाया क्योंकि उनको तो ऑर्डर पर ऑर्डर मिलते ही जा रहे थे, ठीक है। अब बिजनेस इंटरेस्ट को एक साथ लाने के लिए दो इंपॉर्टेंट कमिटीज बनाई गई, Indian Indian Industrial and Commercial Congress 1920 में और Federation of Indian Chamber of Commerce and Industries FICCI 1927 में। तो ये दो इंपॉर्टेंट एजेंसीज बनाई गई, दो इंपॉर्टेंट कोऑपरेशन ग्रुप्स बनाए गए। किन्होंने लीड किया? पुरुषोत्तम ठाकुर दास, जीडी बिरला। जीडी बिरला कौन है भाई? जो प्रेजेंट टाइम में आदित्य बिरला ग्रुप है, उस उनके जो चेयरमैन है कुमार मंगलम बिरला, उनके शायद दादा या परदादा है। तो तुम सोचो आज के डेट तक इनकी फैमिली कितनी रिनाउंड है, उस टाइम से शुरू से ही बिजनेस, मतलब शुरू से बिजनेस फैमिली है, ठीक है। तो इन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को बड़ा साथ दिया, है ना। इनके लिए स्वराज का मतलब क्या था कि कोई भी कॉलोनियल रेस्ट्रिक्शन नहीं होगा। कॉलोनियल रेस्ट्रिक्शन मतलब कि आप अगर बिजनेस करें तो सिर्फ ब्रिटिश इंडिया के पोर्शन में कर सकते हो, बाहर नहीं कर सकते हो। तो इनके लिए स्वराज का मतलब क्या था कि ये सारा जो हट जाएगा रेस्ट्रिक्शन और अब हम पूरे वर्ल्ड वाइड बिजनेस कर पाएंगे और बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के बिजनेस कर पाएंगे और हमारा बिजनेस बहुत आगे बढ़ेगा। तो इनके लिए स्वराज का मतलब वो था, ठीक है। पर बिजनेस ग्रुप जो थे वो इतना ज्यादा एंथुसियास्टिक है, इतना ज्यादा कॉमन तरीके से अलाइन नहीं थे। अब देखते हैं इंडस्ट्रियल वर्कर। तो इंडस्ट्रियल वर्कर के अंदर भी इन्होंने ज्यादा पार्ट नहीं लिया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, ठीक है। इन्होंने काफी सारे, पर इन्होंने इतना खुल के पार्ट नहीं लिया, पर फिर भी इन्होंने काफी सारे गांधी जी के जो प्रोग्राम थे उसमें अपना इंटरेस्ट दिखाया, ठीक है। इन्होंने मूवमेंट अगेंस्ट लो वेजेस और पुअर वर्किंग कंडीशंस, इनके खिलाफ भी लड़ाई की कि हम पुअर वेजेस में काम नहीं करेंगे, हम ऐसे पुअर वर्किंग कंडीशंस में काम नहीं करेंगे। There were strikes by railway workers in 1930 and dock workers in 1932। तो रेलवे वर्कर्स, डॉक वर्कर्स दोनों ने स्ट्राइक भी की बहुत सारी। 1930 में हजारों छोटा नागपुर के अंदर जो टिन माइन के अंदर जो लोग काम कर रहे थे उन्होंने गांधी जी की कैप पहनी और प्रोटेस्ट किया। किसके अगेंस्ट? रैलीज और बॉयकॉट किया। किसके अगेंस्ट? वही लो वेजेस और वर्किंग कंडीशंस, पुअर वर्किंग कंडीशंस। पर कांग्रेस जो थी इन लोगों को रिलेक्टेंट थी लाने के लिए। तो क्यों? क्योंकि भाई अगर ये कांग्रेस इंडस्ट्रियल वर्कर्स का साथ दे देती तो जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो इंडस्ट्रीज के मालिक हैं, वो लोग बुरा मान जाते हैं। और अगेन फिर वही दिक्कत आ जाती कि भाई कांग्रेस जो है अगर उनको सपोर्ट कर देती तो फिर वो लोग जो थे वो थोड़ा कांग्रेस अपना हाथ हटा लेते हैं। अब विमेन की बात करते हैं तो विमेन ने भी बहुत एक्टिवली पार्ट किया, है ना। गांधी जी की जो सॉल्ट मार्च थी तब भी इन्होंने बहुत एक्टिवली पार्ट लिया, कई सारी विमेन जेल भी गई, पर फिर भी विमेन को है ना इतना ज्यादा रोल नहीं मिला, विमेन को इतना ज्यादा मतलब उन, उसका क्रेडिट नहीं मिला, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि भाई विमेन बस घर के कामों के लिए अच्छी हैं और बाहर ज्यादा मूवमेंट्स वगैरह में इनको पार्ट नहीं लेना चाहिए, ठीक है। चलो अब आते हैं पूना पैक्ट 1932 के अंदर। अब 1932 में क्या चीज हुई कि भाई जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के जो इफेक्ट थे अब धीरे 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 कम होने लगे और बहुत ही, और इन सब में जो दलित का पार्टिसिपेशन था वो बहुत कम था। क्यों कम था? उसका मेजर रीजन अगेन यही था कि कांग्रेस के अंदर या जो बाकी जो सब कांग्रेस को सपोर्ट करने वाले, जो भी उनके साथ में उनको वोट देने वाले या जितने भी वोट देना तो नहीं, वोट देना तो गलत वर्ड हो गया, पर जो भी कांग्रेस को सपोर्ट करने वाले जितने भी लोग थे वो सब हाई कास्ट के थे। अब आप किसी हाई कास्ट के साथ में किसी लो कास्ट वाले को बिठाओगे तो थोड़ा सा फिर वो चीज आ जाती है बीच में, है ना। तो इसलिए बी आर अंबेडकर जी ने क्या किया, बी आर अंबेडकर ने डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन 1930 में स्टार्ट किया इन लोगों के लिए, क्योंकि डॉक्टर बी आर अंबेडकर को बहुत था कि भैया ये किसी को भी ना कास्ट के बेसिस पे हम आ, साथ में नहीं लड़ने दे, ऐसा नहीं करने दे, वो तो बिल्कुल गलत बात है। तो ना बी आर अंबेडकर ने ये डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन चालू किया।
और उन्होंने क्या किया, उन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट डिमांड किया दलित के लिए in second round table conference. मतलब जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी सेकंड वाली, उसमें बी आर अंबेडकर ने एक पॉइंट उठाया कि भाई ये जो दलित्स हैं इनको सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाए, पर गांधी जी इसके सख्त खिलाफ थे, क्योंकि अगर हम इनको सेपरेट इलेक्टोरेट दे देंगे, अगर इनको एक सेपरेट टाइप से हम ट्रीट करेंगे, तो फिर जो यूनिटी हमको चाहिए वो तो आ ही नहीं पाएगी ना। वापस से हम देश को तोड़ रहे हैं एक तरीके से, आपने दलित को अलग तरीके से तोड़ दिया, हमको उनको साथ में लेके चलना है, ठीक है। तो इसीलिए गांधी जी ने बी आर अंबेडकर को प्रॉमिस किया कि हम जब भी इंडिया इंडिपेंडेंट हो जाएगा, उस इंडिपेंडेंट इंडिया में हम रिजर्व सीट्स रखेंगे डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए, मतलब कि ओबीसी, एससी, एसटी, ये जितने भी लोग होंगे इनके लिए हम डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए रिजर्व सीट्स रखेंगे हर जगह पे, चाहे वो गवर्नमेंट हो, पब्लिक या गवर्नमेंट जॉब्स हो, कुछ भी हो, ठीक है। चलो अब भाई सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के लिमिट्स क्या कहते हैं कि भाई काफी सारे रिलीजन के जो लोग थे वो इसके अलाइन नहीं कर पा रहे थे थॉट्स के साथ में, है ना। सब लोगों को अपना अपना थोड़ा अलग चाहिए था, तो कई सारे लोग इसके इसके साथ अलाइन नहीं कर पा रहे थे। और कांग्रेस तो किसी एक मेजर पर्टिकुलर रिलीजन के साथ में ज्यादा दिखता था, लोगों को लगता था कि यार ये सिर्फ इसी रिलीजन का सपोर्ट कर रहा है, दूसरे रिलीजन का नहीं कर रहा है, ठीक है। ठीक है, ये चीजें हुई। बहुत सारे डिफरेंसेस के बारे में भी चर्चा हुई, नेगोशिएशंस होती रही कि भाई क्या होगा क्या नहीं होगा। ये सब लग रहा था कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस 1928, तो यहाँ पर आ, ये चीजें भी धीरे धीरे करके डिसॉल्व होने लगे। मतलब कुल मिलाकर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो थोड़ा थोड़ा ठंडा पड़ ही रहा था, पर बहुत सारे लोगों ने इसमें पार्ट भी नहीं लिया, ठीक है। चलो, कुछ रिलीजन के लोग थे वो कांग्रेस के साथ में रेजोनेट भी नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जो कि जहां से तुम्हारे दो तीन क्वेश्चंस बन सकते हैं इजीली पांच पांच मार्क्स के। इस टॉपिक के अंदर ज्यादा कुछ समझने ऐसा है नहीं, ये सब चीजें रीड करने तो मैं तुम्हें फटाफट बता दूंगा, एक चीज दूंगा। तो basically sense of collective belonging क्या होता है, वही चीज हमने चैप्टर की बिल्कुल पहली स्लाइड पे देखा था कि नेशनलिज्म की फीलिंग कैसे डेवलप हुई। तो सिमिलरली देखो, जैसे आज की डेट है तो हमको sense of collective belonging, collective belonging मतलब कि India is our collective belonging, मतलब हम सबका Uh, हम सबकी जिम्मेदारी है इंडिया को साथ में लेके चलना, है ना। तो ये sense of collective belonging, sense of collective belonging मतलब कि ये भावना होना कि हमें साथ में रह के इंडिया का ध्यान रखना है, ये भावना कैसे आएगी। अब आज की डेट में तो जब हम भाई ए आर रहमान का गाना सुनते हैं वंदे मातरम, या कोई मूवी देखते हैं, या फिर जब भी हमारे पास में माँ तुझे सलाम या कुछ भी ऐसा गाना बजता है, या हम नेशनल फ्लैग को देते हैं, जब भी नेशनल एंथम होता है, तब हम सब चीजें भूल के ये मानते हैं ना कि हम सब एक हैं, है ना, चाहे कोई भी रिलीजन हो, कोई भी कास्ट हो, कुछ भी हो, तब हमको सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग आता है ना। तो तब तो भाई ऐसी कोई मूवीज वगैरह भी नहीं थे, तब तो गाने वगैरह भी नहीं चलते थे, तो तब ऐसी कौन कौन सी चीजें थी जिनके थ्रू लोगों ने रिलेट किया, ये लोगों ने एक अपने आप को फील किया कि हाँ भाई यहां से हमको थोड़ी फील आ रही है, ठीक है। तो तब भी सॉन्ग्स, मतलब उस टाइम ऐसे सॉन्ग्स जैसे वो नहीं होते थे जैसे अभी टेलीकास्ट होते हैं, पर हाँ तब भी लोगों ने गाने आगे आगे धीरे धीरे करके बढ़े, ठीक है। लोगों ने फोक टेल्स चालू की, फोक के जो उनका जो अपना कल्चर था उनको धीरे धीरे आगे बढ़ाना चालू किया, ठीक है। मद्रास के अंदर नतेसा शास्त्री ने एक चार वॉल्यूम का कनेक्शन किया, the folk of southern India, ठीक है। उनका ऐसा मानना था कि भाई हम इंडिया के जो रियल थॉट्स हैं, जो रियल कल्चर है, उनको आगे बढ़ाएंगे तो बहुत ज्यादा फायदा होगा, ठीक है। इन ट्वेंटी सेंचुरी भारत माता की एक इमेज बनाई गई, तो लोगों ने जो हम आज बोलते हैं ना भारत माता की जय, तो वो ट्वेंटी सेंचुरी की ही बात है जब भारत माता की एक तस्वीर बनाई गई। किसने बनाई थी तस्वीर? ये तस्वीर बनाई थी अबनींद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। मैं आगे बताऊंगा तुमको।
रविन्द्रनाथ टैगोर की एक पोएम भी है, ठीक है, लेट माय कंट्री अवेक, तो वो पोएम यहाँ पे लिख रखे। तो ये सारी पोएम्स, इन सब चीजों से लोगों ने रिलेट किया, इन सब चीजों से लोगों को मोटिवेशन मिला। स्वदेशी मूवमेंट जब चल रहा था तो एक ट्राई कलर फ्लैग बनाया गया, इसके अंदर आठ लोटस थे representing eight provinces of British India. फिर 1921 में गांधी जी को उसको रीडिजाइन किया, सेम जो हमारा ट्राई कलर था, इसमें बीच में उन्होंने गांधी जी का जो चरखा होता है, जो चरखा बेसिकली था वो उन्होंने लगाया। चरखे का मतलब क्या होता था, सेल्फ हेल्प, मतलब हम खुद की मदद खुद करेंगे। 1875 में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने लिखा वंदे मातरम, जो गाना है ना, सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सत्य श्यामला मातरम, ठीक है, वो जो है वो गाना बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने लिखा 1875 में। अब अनिंद्रनाथ टैगोर जी ने भारत माता की जो फेमस पेंटिंग है ये पोर्ट्रे की, ठीक है, डिवोशन, अब लोगों के मन में डिवोशन आने लगा, भक्ति आने लगी इसी इन्हीं पेंटिंग्स के कारण, ठीक है। अब reinterpretation of history was another way of creating a sense of nationalism. अगर तुमसे ये क्वेश्चन पूछा जाता कि what is reinterpretation of history, इसका मतलब क्या है, तो बेसिकली हुआ क्या कि अंग्रेजों ने हमारे जो कल्चर से, हमारी जो हिस्ट्री है उसको बहुत ही गंवार तरीके से बताया गया। मतलब अंग्रेजों ने ऐसा सबको बोला कि इंडियंस बहुत ही गंवार है, इनका कल्चर बहुत घटिया है, इनकी हिस्ट्री बिल्कुल फालतू है, वो सारी चीजें, मतलब हमारे जो इंपॉर्टेंट रिलीजियस चीजें भी थी उनको ब्रिटिशर्स ने बिल्कुल भी क्रेडिट नहीं दिया, उनके हिसाब से सब कुछ ही फालतू था, इंडियंस पूरी तरीके से हमेशा से गंवार रहे हैं। तो पर, पर हमें पता था कि भाई हम ऐसे नहीं है, पर लोगों के अंदर ये भावना ना जगे, इसलिए हमने हिस्ट्री को वापस री इंटरप्रेट करना चालू किया, वापस से लोगों के मन में वो भावना पैदा करना चालू की कि इंडियन कल्चर बहुत रिच कल्चर रहा है, ठीक है। ये ऐसा नहीं जैसा अंग्रेज बता रहा ना वैसा नहीं, Indian culture is very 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 rich, ठीक है। हमने जो भी डेवलपमेंट किया इतने पुराने सालों में, जो हमारे राजा महाराजा बहुत पहले करके गए हैं, उन सब के बारे में डिस्कस करना चालू किया, उन सब के बारे में बातचीत करना चालू की। जितना भी हमारा ग्लोरियस टाइम था, जो सोने की चिड़िया वाला हिंदुस्तान था, उस हिंदुस्तान की बातें वापस करना चालू की, ताकि लोगों को लगे कि नहीं भाई हमारे अंदर जो कल्चर है, हमारे अंदर जो भावना है, हमारे अंदर जो नॉलेज है वो बहुत अच्छा है। अंग्रेजों के, अंग्रेज हमको गंवार बोल रहे हैं, हम गंवार है नहीं असली में, ठीक है। चलो, पर ये जो एफर्ट्स थे ऑब्वियसली बात है यार भाई कॉमनली तो आएंगे नहीं, इन एफर्ट्स के अंदर भी बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, कुछ रिलीजन के लोगों को अच्छा लगेगा, कुछ रिलीजन के लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें चलती रही। तो बस इतना ही था इस चैप्टर के अंदर। तुम सोचोगे कि भैया इस चैप्टर के अंदर हमने क्या क्या चीजें नहीं देखी, तो देखो इस चैप्टर के अंदर मेनली बस वो दो चीजें, नॉन कोऑपरेशन और सिविल डिसोबीडियंस, और इसके बाद में एक सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग, ये तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर के जो मैंने पूरे कवर करवा दिए हैं। तो ये तुम्हारे इनमें से सवाल बनेंगे मेनली, पर अगर तुम्हें समझ में आता तो वेल एंड गुड। तुम अगर इसके क्वेश्चन रीड करें तो एनसीईआरटी के अंदर तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं और तुम्हें बिल्कुल अच्छे स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन चाहिए तो तुम Tabahi Tenthies के अंदर एनरोल कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Padhle के ऐप पे तुमको वो कोर्स देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो that being said, हम लोगों ने चैप्टर समाप्त कर लिया बहुत ही जल्दी, बहुत ही क्विक जिस्ट लेके, ताकि तुम्हें पूरा ओवरव्यू लग जाए कि भाई चैप्टर की क्या कहानी, कैसी क्या बातचीत है और क्या क्या इसके अंदर हमने देखा है। पूरी कहानी की तरह, पूरी गॉसिप की तरह, पूरे भाई वाली फील की तरह, दोस्त वाली फील की तरह मैंने तुमको बताया पूरी हाई एनर्जी के साथ में। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब तो मेक श्योर कि सब्सक्राइब कर लो, चार लाख सब्सक्राइबर्स का टारगेट है। और अगर आप अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो एट द रेट कॉन्फ्रेंस जाकर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए इतना ही, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, सी यू।